हेलो फ्रेंड्स नमस्कार स्वागे थे आपका मेरी चैनल पर आज मैं आप तो के साथ बहुत ही मज़िदार से रस्पी शेये करूंगी जो पालक से बनगर की रेडी हुआ है खाने में बहुत ही मज़िदाल लगता है और बहुत ही कम समय में फटाफट बनकर की रेडी भी हो अपर से बहुत ही जा घरी जाता हैं नाचाहिए देन ना किसे अद्राज का लिख बाई कर लेखें तो यहां पर मैने प्लिए प्लाकतों के साथ कहा सकते हैं तो को मैं प्लिया थे ऑर उसे बिलकुल मरियां तरीकी से धुल दिया है और वैसे भी ठंडिया शुरू होती ही मार् को बिल्कुल बारिक बारिक कट कर लेंगी तो यहां पर मैं ने पालों को बिल्कुल बारिक बारिक कर लिया हैं तो यहां पर मैं बिल्कुल लंबी- sectors में मूटा भी रहेगा तो चलिएगा इस तरीके से कट करेंगे कट करने की बाद से अब इसे बिल्कुल अलग-अलग कर देंगे ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से करने की बाद से अब हम लोग पालक जो काट कर रखे हुई थे उसमें एड कर देंगे प्यार्च उसके बाद से हम लोग इसमें दो चमच चावल का अटा एड़ करेंगी इससे बहुत ही कुरंची बनकर की वेड़ी होता है अगर आपके पास नहीं है तो आप इसकी जगर मैंदा या बीजन का भी उस कर सकते हैं अब हम लोग इसमें बारी कटी होई हाडिमेच आड़ करेंगी बारी खिसा हुआ अद्रक आड़ करेंगी और थोड़ा सा बारी क्रस्ट किया हुआ खड़ा धनिया थोड़ा सा इसमें खड़ा जीरा आड़ करेंगी और थोड़ा सा सौंफ थोड़ा साब हम लोग इसमें तो इससे मैक्स करेंगे तो।। आपली यह पानी करए Г meertal थोड़ा सा इसमें ल襟 लेगी और एक कब अब इन सबको बिल्कुल अच्छी तडीकी से मेक्स कर लेंगे। हैत програмpidности के अगर आपको लगी कि नहीं मेक्स हो रहा है तो आप एक से तरीकी से अच्छी तरीकी से मेक्स कर लेंगी और बिल्कुल डो के फॉर्म में हम लोग इसे एक जगाई कठा कर लेंगे तो अभी के लिए मैं इसमें थोड़ा सा सफेड तिल लाल रही हूं अगर आपको नहीं पसं हैं तो आप इसे स्कीप भी कर सकते हैं अभ इसे अच्छी तरीके से मेक्स कर लेंगी और हंटी के तरा कलम कर लिया मेने यहाँ पी इसके बाद से अब लोग इसमें चोटी-चोटी पोर्शन में लेंगी और अपने हाथों से बल्कुल बन्यस से चिक्ना करकी इसके बना पर ट कर लेंगे यह देखी बिल्क इस तरीके से तो इसी तरीके से हम लोग इसका टिककी बना करके रेडी कर लेंगी और एक्साइट प्लेट में रखते जाएंगी तो अगर अभी तक आपको मेरी रेस्पी थोड़े पसंद आई हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल को भी सुस्वाइब कर दीजेगा तो यह लिए बस इसी तरीकी से सब बना करके एक्साइट प्लेट में रख ल लेंगे तो देखा ना आपने पालक से कितनी मज़िदार और एक्डम जटपट सी रेस्पी बनकर की वेडी हो गई है जब आप इसे खाएंगी तो आपको यकीन नहीं होगा कि आपने इसे पालक से बना करके रेडी किया है और यह रेस्पी सबको बहुत ही पसंद आएगा तो यह दिक है यहां पे एक साइट से बिल्कुल क्रिस्पी कराई घाले हो चुका है अब यह स scarf करेंगे तो यहां पे मैंने इसे गर्मा घरम सर्फ करेंगे तो यहां वे बिल्कुल क्रिस्पी करारी मर्जेदार सी पालक की रेस्पी बनकर की वेडी है तो इन स्वाइब की से मिलते हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में रेस्पी के साथ तब तक के लिए बाई चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब कर देना बेल एकन को भी प्रेस कर बढ़ाई